अब आज तक के सबसे बेश्ट दर्सन वे बाबा के थेंग्यू काटु जी अब बाबा मत के पांच पाउँ है भाई भाई देखो कि दुरी मस्त रोल्स रोईस लोगा यह अपर वेश द्वार सारा सर बाला जी दाम इसारे बाईयों को रादे रादे जैमाता दी गुड मॉर और गारी तयार अपनी मैं खड़ा हूं ममी शासरवाद लेने के लिए मैं निकल लिए बाबा खाटो शाम जी के और ता सारे बाई बैठ चुके हैं पोट्टो ना वीडियों सारा कल बाईक करें लिए तो बाई काट शाम जी जानी के लिए सबसे पहले जाने आपने को महंदरिंगर शें Ag Major नार्नोल शें निजांपूरोड होते वे पाटन और पा ह। बाटन से नीमका थाना होते हुए हमारे को चकान खंडेला खंडेला से सीध्य हम पोजाते खाटू साम जी तो बोलो जै खाटू साम जी की खदू मोजा खाटू आले शाम जी तो बोलो जी कि उच्छा जी को जीग तो जी तो बहुत तो जाते हम जीग विवाटू साम जी साम जी तो जीटा कोजाते खाटू जीए तो बाई, फाइनली अपन पहुच गे, ओम बनना रेस्टूरेंट, टाइम कितना हो गया, टाइम हो चुका, दो बजने हम 15 मिन्ट, बाई, गारी कालत देख लो, थोड़ी थोड़ी गंदी होगी है, थोड़ी थोड़ी नियू बहुत गंदी होगी है जटो, होगे बहुत गं आरा खा एक नमबर काई, देख रहो हूँ, यह दर भी देखो, लाइट वाट सही लगए हो, चार पाइप जाक पड़ेगा, बाई, बाई, बाई ने चाय बना के दिये, बहुत बढ़िया, इतनी लाजवाप चाय बना के दिये, बल्ली हम तो दो दो चाय लिये है, बल्ली, आरा देखो, उपर, श्री श्याम द्वार, जय श्याम, जय खाटु श्याम जी की जय हो, अब देखो, खाटु श्याम जी यहां से बज जाता भाई, 10 किलो मेटर करेक्ट, लटका भजन सुनादा, हारेक सवारा, आ गया, मेरा लीले वाल आ गया, तो यह भी देख लो, पु करनी है, तो खाली पारकिंग है, अंदर बोस्रूम अगरा यूज कर सकते हो, बहुत गंदे हैं, बहुत बेकार है, वैसे हम यह उस वाले रास्ते से आ रहे हैं, पीछा वाले रास्ते से हैं, फ्रंट वाले गेट सो दर और भाई भीड़ी हो, कि जबरोस हो जो पहले जम भी चलता, कैस भी चलता है, भाई, बीड देख लो, बाब बागी क्या खतरनाक लग रही है, तो भाई, आपन खाटो साम जी के चलती है, लाइन में आ गए हैं, पता नहीं को जी लाइन में हैं, प्रेट दोस्त, छेच सृपट लाइन को जी लाइन, दो कोई भी लाइन हैं, अर्मि को जी क्रीक्स जाएन में को जाने को जाएन जाएन, जीक जाने को जानी हैं, जीक्स वाम, जीक्षी लाइन दहते hatte Запास, जीक्त व motivatesnaire, जीक्त भीचनac उलाइन, दो आण दो पाफाहिेह साम्का जेच तो बागना मत कोई भी आरा मनाम चलना बागना मत कोई भी आरा मनाम चलना मैरे के लिए इसमालोर थे भी पर ड्रो रिखनी है ने अब मेरे बाबा के नाम फवायग्चीर मेरे बाबा के नाम के था आ क्यांक को मारे यह ख किसमालर तो था मिरे बाबा के नाम और आज मैंने दिल वैसे एक दम वैसे बोला था कि बाबा सब व्याई पी दर्सन करते हैं क्या मैं वैसे नहीं कर सकता मतलब आपको पास से देख क्या है अगर आप लोगों भी देखे हो तो भाई जैसरी श्याम कमेंट में लिख देना जैसरी श्याम और भाई यह चुनी बांते हैं आपर जो मनत अगर आपकी कोई मनत होते हैं यह बांग जाने आर देखो खाटे सांगे क्या मेला लगावा है ऐसे रहता ना डेली मेला लगता है इतनी बीड होती इतनी बीड होती है जिसकी हद नी देख लो कितने सारे स्वाद दालू कितने सारे खाटो शाम प्रेमिया रखें भाई सच्छे बता रहा हूं दिल खुज हो गया आके बापा के पास इस आपको एशी से शोख बिल जाएंगे जहां पर खाटो साम जी कपड़े कानाची की मूर्ती और भी बहुत सारे सजावत के अंदर कपड़े ओपड़े बहुत सारे चीजे मिल जाएंगे आपको चलो और ये भी मिल जाएंग बच्चों के खाने के इसे आम कहते हैं पुद्धी की बाल ले लुए कैसे प्राचिन से वाले खाटे स्वामी इसके भी दर्शन कर लो लो जी आप बोले बाबा का मंदिर था आप बोले बाबा का मंदिर को अए कि आप आप अए करें जाफ ताफ से लो एक न थैको अथे क को आप न तेखो काऊ दांद्गा का फिना न थाे का अव्याला थाज़ है ता मता कि पांच पाउ है बाई जैँ मता कि रही में भी दिए उनों हाओ तरा आपको शाम कुंड के और दर्शन करा देता हूं यह देखो भाई बिल्कुल ठंडा ठंडा पानी है बर थोड़ अशा गंदा हो रखा है बचलेगा यह लो यह वाई शाम कुंड बोल खाटू नरे सिकी जै आप दिखाता हूं भाई सब नारे महीं देखे अपने गाड़े के पास फिर महां से निकलते हैं साला सर बाला जी के टाइम हो चुका छे बज़े के दो मिनट करेक्ट अब निकल दिया अपने शाला सर बाला जी के चलो बाला जी के दसनों करा देते हैं फिर चलते अपने घर को अब यहां रुक गें पीच रोड पे बीच रोड पे अगल बगल मुव ली एक खेत हैं बड़ा मस्सा मोश्म हो रखा है और यह देखो यह क्या कर दो यह ब्यारी लगे खेत में जब लिट लगे जिसका भी खेता हैं रेली रेली सोरी बट मन कर गा था खाने का तो खाल इन कर लेते हैं उदर वोस्त्रों में थोड़ा सा फ्रेच राइस हो लेते हैं फिर चलते अपने माबा के भूग लग लगी ना काफी देर होगी सूर्य बगवान की दर्सन कर लो कि कितना सुन्दर लग रहा नजारा यार बहुत मस्त हैं उदर मेंगी बंडरी अपनी स्टेंट के पीछे यहां हम बैठे हैं जाना खाटू शाम जी की दर्सन करके बहुत अच्छा रहा गाया सची में दिल से इतना मजा है ना अब ऐसी सालसर वाले बाला जी अपने बजरेंग बिली महाराजी के पास चलते हैं खाणा वाना खाके और अपने निकल लिए बाबा के लिए कि जो कि निकिला मेरा खंश्या दा है निकार लिए अब डरी डेको कितरी मस्त रोल्स रोइस में रुपपर बढ़े बढ़ी तो अबरी इन लग रही तो यह वास पुरी जाद जैसे लग रही तो टुट रग जी दुन लंबीत है ना इसको का अपनी एए यह ईंट आपने यह थान दे अपनी अपनी वाई ए राजस्थान में तुम्हार को यह देखने में मिल जा पता यह जी जी मिलेंगी बड़िया बड़िया मास्त ड्राइबर वाई पिस होगे हैं वाह मालियों की ड्हानी वेरी गुड बाइब वो तमस्तों मजा रहा है एकनम मतलब बिलकुल है विलेज टाइप आपना अपनी इस तरफ जो अपना अरियाना जाम रहते न वह भी थोड़ा सा वह मतरब क्या कहते हैं उसे विक्षित है यह वाला तो बिल्कुल कती ठेट देशी देशी आल श्वादली ना उन तो आज अपना देशी पना आए विल्कुल पूरा पूरा तो यह देख लो यह बोड दिख रहा है साला सारा 63 किलोमेटर अपना यहां से ठीक है चलो आप चलते हैं और हाएक चीज और अपना होटल वोटर मिलते रहेंगे बगलें बहुत अच्छे चीज है देख यह राग है बहुत बढ़िया बढ़िया फैमिली रेस्टुड़ंटर दो कि मसमस गाड़िया भी घड़ी है यह अपनी गाड़ियों मास चलो चाला सरदाम के लिए लेफ्ट लेना यहां से अरे यह चल गया है यह देखो चीज वीर लोट जी जाट सरकल से लेफ्ट लेने ना यह आप गेट दिख जाएगा तो बोल चाला सरदाम की जैए तो बाई सुजान गड़ लेफ्ट राइशेड लक्षमन गड़ और सीदे अनुमान जी का साला सरजी का मंदिर सिर्फ एक किरोमेटर है अब राइशेड साला सर्जी कि लिए ना भाई यह गोल चक्कर से राइट लेना और बगल में एक सीज देखो है ट्रांस्फार्मर के इस तरफ भी पार्किंग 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 ले रखे सब कहीं और यह बाबा के लिए मार्केट भाई पूरा अब थोड़ी से दूर हो रहे गए जै स्टी शाम जै स्री राम जैस्रीर राम और यह देको बजिंग बली इनने दिखा जे बहुत बहुत दन्यवाद जी लोगी साला सर पोस्त ते बाला जी के दर्शन ओचुके अपने को आहां से स्टार जवाता मेन बिज़स के जानकारी अच्छी है न वो तो गारी में भी जा सकता देखो वरना अपना पैदल यात्री करो अब बहुत ही अच्छा लग रहा है वह आप देखोंगे नागल बहुत ही सुन्दर लग रहा है लोग यह पर वेश द्वार साला सर वाला जी द्वार यहां से लेकर और यहां तक जै अब यह सारे भाई यहां पर अपनी साला सरद्धाम में जय बाबा की है चलो भाई है तो भाई कुछ ऐसा दिखता अंदर से देख लो पंके लगा रखा गल वगल गर्मी हो तो हवा लगती लेगी तुम्हारे को साथ साथ तैसे आप अंदर गुस हो गया आपको परशाद पूरा मिल जाया सावामनी जिसों करनी हो भी परशाद यह नम है परशाद भी यह वाड़ा परशाद भी और अलग सामगरी बाहर से लेना सब्सक्राइब करने लिए अब चलते अपने तो भाई जब आप आगे चलोगे तो इसे कहते हैं जंडूला मुंडन जहां बच्चों के बाल उतारे जाते ना वह जगया है यहां बच्चों के बाल उतारते हैं यह नाई बैठे भाई दर्शन यह तो इधर जाएं चलो है चलो है यह बाई कोई द्वार है बड़ा सा देखो इसों क्रोज करने के बाद कि यह लेफ्ट साइड में तो अच्छा परसाद यह यहां पर भी यहां परसाद मिल रहा है इधर भी जब भीडिडय होती होगी जब रेलिगंगोंसे आते होंगे लोग देखो मं गया हम इधर जाना जैवापाटी फैसे खे शेदर राम प्यと思 टीराम लें लैंना यह एवज लग्तिगे लग एव्टन कि अंदर बहुत स्ट्रिकनेस है अंदर तो बाबाजी की फोटो लेनी नी थी और अच्छी बात है चलो सबको दर्सर करने चे फोटो लेने के कोई जुरूई नहीं है कि फाइनली आगया अपन मंदिर परिशत से बाहर यह चोट चोट खोशी लिए देखो कितनी पैड़ लग रहे हैं कि वह बहुत सुन्दर वाई यह सारे चीडियों के लिए चीडियों के लिए दाना होना लगा रखाए बाकि भाई यह सालसर धाम बाबा का एक मात्र ऐसा मंदिर है जिसमें हनुमान जी को डाड़ी और मुच दोनों दे रखी है ठीक है दाड़ी और मुच बाबा के सालसर धाम में यह सालसर धाम है यह सुर्जन गड़ के पास सुरू राजस्थान के अंदर स्थित है और यह एक जाट फार्मर था सोता विलेज का उसको मतलब वह बाला जी का भग था बहुत बड़ा भग था और वह जब खेत अपना जोत रह जाना तो उनके हलके नीचे हनुमान जी की मूर्ति आगे थी जिसको यहां स्ताफित क्या हुआ वही मूर्ति एक मातर ऐसी मूर्ति सालसर मंदिर में मातर ऐसी मूर्ति जिसके डाड़ी और मुच आप देख सकते हो ना करने के लिए रत के भी स्वरी हाल के भी दर्शन कर लो यह देखू है कुछ ऐसा सा देखता है एक हिस्सा इस तरफ और एक हिस्सा इस तरफ हुआ है तो सीशा खराब और कैसे दिखेंगा नहीं तो जैस्री राम है कल रात के आट हुजे निकले वे आज देनी के दर्श बच तो भाई अगर यहां तक वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक सेर और सब्सक्राइब कर देना चैनल को ऐसे अच्छे व्लोग आते रहेंगे तब तक के लिए रादे रादे जैम आता दी और जैस्री राम